नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ चार्टर्ड अकाउंटेंट सुनील हिरानी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel yes I can Sunil Hirani. तीन पार्टी होती है वेयर हाउस में जो पूरे वेयर हाउस के सिस्टम को चलाती है। नंबर वन, जिसे हमने ए नाम दिया है, A is a warehouse owner, जिसने कि वेयर हाउस बनाया है, लोन लिया है बैंक से और वेयर हाउस बनाया है। बी बैंक, जिसने लोन दिया है वेयर हाउस बनाने के लिए। और तीसरा है के, के नाम दिया है, किसान है वो। किसान अगर माल रखेगा तब तो वो वेयर हाउस चलेगा। किसान माल क्यों रखेगा? क्योंकि उसे अच्छा दाम चाहिए, उसके लिए वो अपनी फसल को होल्ड करके रखना चाहता है। किसान अगर माल अपना वेयर हाउस में रख देगा और उसे अचानक कुछ पैसे की जरूरत है, मान लीजिए कि उसकी कटनी हो गई, उसने अपना माल वेयर हाउस में रख दिया, लेकिन अचानक उसके यहाँ उसकी बेटी की शादी जुड़ गई या उसके यहाँ कोई फंक्शन हो गया, उसे अचानक पचास हजार रुपए की ज़रूरत है, तो वो अपने माल के अगेंस्ट में जो माल उसने वेयर हाउस में रखा है, क्या उसके अगेंस्ट में उसको पैसा मिल सकता है कुछ? बाद में वो चुका दे और अपना माल उठा ले। इसी व्यवस्था को कहते हैं scheme for financing against warehouse receipts. देखिए, किसान के, A warehouse owner, B bank, ठीक। के ने यानी किसान ने सौ बोरे रखे, एक हजार रुपए का एक बोरा है, एक लाख रुपए का उसका माल हो गया। मार्केट प्राइस के हिसाब से ए के जो है, किसान ए के पास गया, ए जो है वो वेयर हाउस ओनर है, उसने सौ बोरे रख लिए, मार्केट प्राइस एक हजार रुपए थी और एक लाख रुपए की उसने एक वेयर हाउस की रिसिप्ट किसान को दे दी, मतलब के को दे दी। किसान का तो एक लाख रुपए का माल कहाँ रखा है? ए के वेयर हाउस में। अभी तक बी पिक्चर में नहीं आया है। किसान ने अपना माल रख दिया और ए ने के को वेयर हाउस की रिसिप्ट दे दी कि भैया इतना तेरा माल है, ये सौ बोरे हैं, एक हजार रुपए का दाम है, एक लाख रुपए का माल तेरा मेरे पास रखा हुआ है। पंद्रह दिन के बाद किसान की लड़की की शादी जुड़ गई और किसानों के गांव के लोगों में तो ज़्यादा शादी में खर्चा कई लोग करते नहीं है, या मान लीजिए उसके यहाँ कोई सगाई का फंक्शन है, उसको पचास हजार रुपए की ज़रूरत है।
अब आए वो, अब अब चला गया वो वापिस के जो है वो ए के पास चला गया। उसने कहा भाई साहब मुझे मुझे माल बेचना है। ए जो था वो समझदार था, उसने के से कहा, किसान से कहा कि भैया तू माल अभी मत बेच, अभी जो तूने सोयाबीन मेरे यहाँ रखा है या गेहूँ रखा है इसका, इसके रेट बढ़ने वाले हैं। वो बोलता है भैया मैं कहाँ से पैसा लाऊँगा? तो ए बोलता है चिंता मत करो, मैं तुमको चेक दे दूँगा, तुमको कितने पैसे चाहिए? उसने कहा मुझे पचास हजार चाहिए। तो उसने कहा, ए ने के से बोला कि तुम्हारे पास, तुम्हारा पैसा मेरे पास जो माल रखा है वो एक लाख रुपए का है, पच्चीस परसेंट अगर मार्जिन, बैंकों में आप सभी जानते होंगे कि हम बैंकों में जब लोन लेने जाते हैं तो बैंक पच्चीस परसेंट मार्जिन लेती है, ये बात आप सभी जानते होंगे, लगभग हर व्यक्ति जानता है जो बैंक से डीलिंग करता है, बैंक से लोन लेता है। ए ने के से कहा, मतलब वेयर हाउस के ओनर ने किसान से कहा कि तेरा एक लाख रुपए का माल रखा है, मार्जिन मान लीजिए पच्चीस परसेंट हम लेते हैं, तो एक लाख रुपए पर तेरी वायबिलिटी जो बनती है वो पचहत्तर हजार तेरे को बैंक लोन दे सकती है। अब किसान क्या बोलता है ए को, मतलब के ए को क्या बोलता है, भैया मैं कौन सी बैंक में जाऊँगा, मेरी कौन सुनने वाला है, कौन मुझे पैसा देगा, और मेरा माल तो तुम्हारे यहाँ रखा है भैया, बैंक मेरे को पैसा कैसे देगा, बैंक तो मेरे माल के अगेंस्ट में पैसा देगा, केसीसी भी मेरे पास थी वो मेरी पूरी फुल चल रही है। ए उससे बोलता है ऐसी बात नहीं है, अपन एक फाइल तैयार करते हैं, मेरे पास ये फॉर्म है, ये फॉर्म तुम भर दो, इसकी ये साइन कर दो, और ये पूरी फाइल हम तैयार करके बैंक को देंगे, और बैंक अगर तुम्हारा पचहत्तर हजार तक सैंक्शन कर सकती है। अब ये हो गई एक कहानी किसकी, जो ए है वेयर हाउस का ओनर, उसकी और किसान के बीच, बीच की बातचीत मैं आपको बता रहा हूं। अब ये बातचीत होने के पहले ए की और बी की क्या बात हुई है वो मैं आपको बताता हूं। ए कौन है? वो है वेयर हाउस का ओनर। बी कौन है? बी है बैंक। ए ने बी से लोन लेकर के वेयर हाउस बना दिया। एक एग्जाम्पल के मुताबिक हम ये मान करके चलें कि ए ने एक हजार मैट्रिक टन यानी दस हजार बोरे रखने का वेयर हाउस, उसकी हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी जो है वो दस हजार बोरे की है। एक बोरे की कीमत अगर हम मान लीजिए एक हजार रुपए पकड़ें तो उसके वेयर हाउस में एक करोड़ रुपए का माल आ सकता है। दस हजार बोरे एक हजार रुपए प्रति बोरे के रेट से अगर हम पकड़ें तो उसके वेयर हाउस में सौ प्रतिशत कैपेसिटी पे पूरा फुल अगर वो भरा रहेगा तो एक करोड़ का माल है, ऐसा हम मान के चले। अब बैंक डिसाइड करेगी।
बैंक ने वेयरहाउस बना के दे दिया, वो उसने किराए पे देना भी शुरू कर दिया। अब ये जो के टाइप के जो किसान हैं जिसके पास सौ बोरे हैं, उसने माल रख दिया और माल रखने के बाद उसको अचानक पचास हजार रुपए की जरूरत पड़ गई। अब वो पैसा लेने कहाँ जाए, वो तो माल निकाल करके बेच देगा औने पौने दाम में। ये स्कीम क्यों लाई गई है कि किसान अपना पैसा औने पौने दाम में बेच करके ना लाए, साहूकार के चक्कर में ना पड़े, जो वो तीन परसेंट, पांच परसेंट, दस परसेंट उससे महीने का ब्याज लेता है। बैंक उसको ब्याज देगी, बैंक ब्याज की दर पे एक परसेंट, सवा परसेंट या साल के दस परसेंट, बारह परसेंट पे उसको बैंक से ब्याज मिल जाए। ये सरकार की मंशा है और ग्रामीण भंडारण योजना के पीछे लाने के पीछे कारण तो सरकार का यही है कि किसान को बैंक की दर पे बैंक से ही पैसा मिल जाए। ये सीधा सीधा सिद्धांत है इस स्कीम को लाने के लिए। जब वेयरहाउस बी ने ए को बना दिया, मतलब बैंक ने ए को वेयरहाउस बना करके दे दिया, उसके बाद जो दस हजार बोरे की कैपेसिटी का है वेयरहाउस, ए वापस से बैंक के पास गया कि साहब देखिए हमारे यहाँ आसपास के कम से कम बीस गांव के लोग अपना माल मेरे यहाँ रखने रखने आएंगे या रखते हैं। अब उनको अगर पैसा चाहिए तो वो हम कैसे उपलब्ध कराएंगे? बैंक ने उनको कहा, मतलब बी ने ए से कहा कि अरे भाई आप परेशान मत हो, आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमारे पास एक स्कीम है जिसे हम कहते हैं स्कीम फॉर फाइनेंसिंग। फाइनेंसिंग यानी लोन देना, अगेंस्ट किस चीज के अगेंस्ट में? वेयरहाउस रिसिप्ट। ए पूछता है बैंक से, वेयरहाउस रिसिप्ट के अगेंस्ट में लोन की फाइनेंसिंग ये क्या है? बी उसको बोलता है कि तुमने के तुम्हारे पास आएगा, एक सौ बोरे रखेगा, एक लाख का माल रखेगा, तुम उसको क्या दोगे? वो बोलता है मैं वेयरहाउस रिसिप्ट दूंगा। तो तुमने जो उसको वेयरहाउस रिसिप्ट दी है वो वेयरहाउस रिसिप्ट हम हमारे पास रख लेंगे और पूरी फाइल उसकी तैयार करके आप ले आओ, ये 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 कागज है, ये कागज के अगेंस्ट में उसकी जो वेयरहाउस, तुम उसको माल वापस कब दोगे? उसने कहा जब वो हमारे को वेयरहाउस की रिसिप्ट वापस ला करके देगा और पूरा पैसा किराया देगा, पूरा हमारा उसका किराए का हिसाब जब पूरा हो जाएगा तो हम उसको बोल देंगे भैया तुम तुम्हारे सौ बोरे उठा करके ले जाओ। तो बोले सिंपल बात है, जब वो वेयरहाउस रिसिप्ट हमारे पास रखेगा, एफडी के अगेंस्ट में लोन देता है बैंक, ओडी देता है, उसी प्रकार वेयरहाउस रिसिप्ट के अगेंस्ट में बिना वेयरहाउस रिसिप्ट के आप उसको माल वापस नहीं करोगे, तो जब तक वेयरहाउस रिसिप्ट हमारे पास रहेगी माल तुम्हारे पास रहेगा। बोले हाँ ये बात तो ठीक है।
तो वेयरहाउस रिसिप्ट के साथ में ये फलाने फलाने कागज है, ये कागज के साथ आप वेयरहाउस की रिसिप्ट हमको दे दो और हम, हम एक सैंक्शन लेटर दे देंगे कि इस व्यक्ति की वेयरहाउस रिसिप्ट जो है वो एक लाख की है, पचहत्तर हजार रुपए तक आप इसको चेक दे सकते हैं और वो चेक जो है आप उसको दोगे तो वो यहाँ से हम उसको पैसा दे देंगे, वो चेक अपना अपने खाते में जमा कर दे। और हम, हम ऐसे अगर पचास, सौ, दो सौ किसान है तो हम सबके अलग-अलग खाते नहीं खोलेंगे, तुम्हारे को हम लिमिट दे देंगे। तुम्हारी कैपेसिटी एक करोड़ की है, पच्चीस परसेंट मार्जिन है, तो हम पचहत्तर लाख की तुमको लिमिट दे देंगे और जितना माल भरा रहेगा उस हिसाब से तुमको ड्राइंग पावर दे देंगे, उतना पैसा तुम, अ, उतने की चेक तुम दे सकते हो। जितना तुम्हारे पास माल रहेगा उसका पच्चीस परसेंट कम कर देना, उतना पैसा तुम चेक दे सकते हो। तो हम तुमसे ब्याज लेंगे। तुम्हारे पास के वन आए, चाहे के टू आए, चाहे के फाइव हंड्रेड आए, चाहे के टू हंड्रेड आए, कितने भी किसान आए तुम्हारे पास आएंगे, तुम फाइल तैयार करके हमको दोगे, हम एक लेटर दे देंगे कि इतना पैसा आप किसान को दे दो, इतना दे सकते हो आप, दे देना। उतना पैसे के ऊपर हम आपसे ब्याज लेंगे, वो आपके खाता, वो होगी आपकी वेयरहाउस के अगेंस्ट में जो फाइनेंसिंग है, हमें आपकी एक लिमिट बना देंगे। इस एग्जाम्पल में जो हम इस वीडियो में दे रहे हैं, दस हजार बोरे पर एक हजार रुपए के रेट के हिसाब से एक हजार मैट्रिक टन में आपकी होगी कैपेसिटी एक करोड़ की। एक करोड़ में पच्चीस परसेंट मार्जिन, पचहत्तर प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत का आपकी हमको सीसी लिमिट हम आपको दे देंगे आपके माल के अगेंस्ट में वेयरहाउस रिसिप्ट की। अब के वन आए, रामलाल आए, श्यामलाल आए, गोपाल आए, रमेश आए, धन्नू आए, ढोंडिया जी आए, कोई भी आए, उसको जो तुम वेयरहाउस रिसिप्ट दोगे, अगर उसको उसके अगेंस्ट में, माल के अगेंस्ट में फाइनेंसिंग चाहिए तो हम चेकबुक आपको दे देंगे, आप उसको चेक दे देना, हमारे पास फाइल तैयार करके लेके आना, हम तुमको लेटर दे देंगे कि इसकी वैल्यू इतनी रहेगी। ये हो गया आपका वेयरहाउस रिसिप्ट के अगेंस्ट में किसान को लोन। चेक कौन दे रहा है? ए दे रहा है। के को ए चेक दे रहा है। के को लिमिट किसने दी है? बैंक ने दी है, मतलब बी ने दी है। उसकी वेयरहाउस की कैपेसिटी के हिसाब से और उस कैपेसिटी में कितना माल वो रखेगा उसके हिसाब से उसको लिमिट दे दी। इस प्रकार के जो है, जिसने सौ बोरे रखे ए के यहां, उसको एक लाख रुपए पर पचहत्तर प्रतिशत यानी पचहत्तर हजार रुपए तक का वो पैसा उठा सकता है बैंक से, लेकिन उसको आवश्यकता पचास हजार की थी, उसने पचास हजार रुपए उठा लिए। बाद में उसने जो है वो पचास हजार वापस से उसको दे दिए और <clears throat> उसका पूरा माल उसने वापस उठा लिया। बैंक से जो है उसने वेयरहाउस रिसिप्ट ली और इस तरीके से जो है किसान को पचास हजार रुपये अपने माल के अगेंस्ट में थोड़े समय के लिए, जितने समय के लिए उसको चाहिए था मिल गया। उसका माल सुरक्षित रखा हुआ है। बाद में जब भी उसको एक दो महीने बाद, तीन महीने बाद बेचना है, पंद्रह दिन बाद बेचना है, वहां से माल उठाएगा, बेच देगा।
ये है warehouse finance, financing against warehouse receipt. A को बी लिमिट देता है, यानी बैंक लिमिट देता है, और ए के वन, के टू, के थ्री जितने किसान उसके यहाँ माल रखेंगे उनको वो चेक दे सकता है बैंक के सैंक्शन के बाद। तो ये हो गया आपका वेयरहाउस रिसिप्ट के अगेंस्ट में फाइनेंसिंग। अब एक बात इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के मन में एक प्रश्न आ सकता है कि वो जो किसान की फाइल होगी उसमें बैंक जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहेगा, या जो वेयरहाउस ओनर है ए, वो फाइल तैयार करने के लिए किसान को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। एक तो ये बात है, और दूसरा है कि ए ने के को चेक दे दिया और ए को बैंक इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, बैंक इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है वन परसेंट से, तो क्या ए जो है वो के से वन परसेंट ही पैसा लेगा या डेढ़ परसेंट भी ले सकता है, दो परसेंट भी ले सकता है? क्या वेयरहाउस ओनर को किराए के अलावा, किराया तो उसको मिलेगा जितने दिन के जो है ए के पास जितने दिन माल रखेगा, किसान जितने दिन अपने वेयरहाउस में माल रखेगा उसको किराया देना पड़ेगा, लेकिन उसने अगर फाइनेंस लिया है बैंक से, चेक लिया है ए से, बैंक को प्रॉपर फाइल तैयार करके वेयरहाउस रिसिप्ट के अगेंस्ट में, तो क्या उसको ब्याज भी लगेगा? ये दो प्रश्न हैं कि क्या वेयरहाउस ओनर ब्याज से भी पैसा कमा सकता है। आज मैं इसके ऊपर चर्चा नहीं करूंगा, इसके ऊपर कुछ जानकारी मुझे अभी हासिल करना है कि ये लीगल है नहीं है, बैंक ब्याज से अधिक कितना पैसा वो वसूल कर सकता है, वो क्या गैर कानूनी तो नहीं है। इन सब चीज़ों की अश्योरेंस मुझे हो जाए उसके बाद हम एक वीडियो बनाएंगे जिसमें आपको बताएंगे कि ब्याज अगर वेयरहाउस ओनर को बैंक ब्याज से कितना ऊपर वो किसान से चार्ज कर सकता है ये, और वो फाइल बनाने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। अगर हुआ संभव तो हम किसी वेयरहाउस ओनर के साथ एक इंटरव्यू शूट करके इन चीज़ों के और कौन-कौन सी समस्याएं उनको आती हैं, क्या-क्या फ़ायदे किसानों को होते हैं, बैंक से लिमिट बनाने के लिए उनको कौन-कौन से पेपर्स लगते हैं, बहुत सारी चर्चाएं जो हैं वेयरहाउस ओनर को हम आपके सामने लेकर के आएंगे। अगर संभव हुआ, नहीं संभव हुआ तो मैं आपको ये दोनों प्रश्नों की जानकारी दूंगा कि क्या वेयरहाउस ओनर ब्याज भी ले सकता है किराए के अलावा अगर वो वेयरहाउस Receipts के अगेंस्ट उसको चेक देता है, और दूसरा फाइल तैयार करने के लिए कौन-कौन से कागज़ लगते हैं। आज इतना ही, thank you.